Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला Samsung कंपनी की ओर से आने वाला Samsung 198 लीटर 4 स्टार Refrigerator. जैसे कि मैं लास्ट 12 मंथ से यूज़ कर रहा हूँ, 12 मंथ बाद में इसका क्या कंडीशन है, क्या प्रॉपर्ली वर्क कर रहा भी है कि नहीं, या फिर इसके आइस चैम्बर के अंदर या फिर इसके डोर लॉक के अंदर कुछ मुझे प्रॉब्लम देखने को मिला या फिर इसके कंप्रेसर के अंदर कुछ मुझे प्रॉब्लम देखने को मिला, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो आप भी सोचिए कोई अच्छा सा Refrigerator परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड थर्टीन थाउजेंड से सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ के बीच में है। तो ये मैंने अमेजन से परचेस किया था fifteen thousand five hundred ninety nine का। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये Refrigerator कोई सिक्सटीन थाउजेंड सेवेंटी थाउजेंड का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो Review शेयर करने के पहले मैं आपको बता दूं तो बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या कंटेंट देखने को मिलेगा। तो बॉक्स के अंदर आपको आएगा एक यूजर मैनुअल, Refrigerator की और एक वारंटी कार्ड। वारंटी की बात करें अराउंड आपको है ना वन ईयर की वारंटी देखने को मिल जाती है कंप्लीट प्रोडक्ट पर, और टेन ईयर की वारंटी देखने को मिल जाती है कंप्रेसर पे, जो कि काफी लंबे टाइम की वारंटी दी गई है। और कंप्लीट हमारा Refrigerator कंप्रेसर पे डिपेंड रहता है, कंप्रेसर के थ्रू, जो कि फ्रिज में टेम्परेचर कम होना, ठंडा होना, आइस जमना, वो सारी चीज़ें कंप्रेसर के थ्रू ही पॉसिबल हो पाता है। तो कोई भी आप लोकल Refrigerator परचेस करोगे तो जिसके अंदर आपको कंप्रेसर की वारंटी बहुत ही कम देखने को मिलेगी, टू थ्री में भी फोर ईयर, पर इसके अंदर आपको टेन ईयर की देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही लंबा और अच्छा पीरियड है। अब ओवरऑल आइटम वेट की बात कर लेते तो थर्टी नाइन केजी के करीब देखने को मिलेगा। और आइटम डायमेंशन की बात कर ले तो लेंथ आपको 71 सेंटीमीटर है, विड्थ 57 सेंटीमीटर और हाइट आपको 132 सेंटीमीटर देखने को मिल जाता है। जैसे कि इसके अंदर आपको फोर स्टार रेटिंग भी देखने को मिल जाती है, जिसके अंदर एनुअली एनर्जी कंजप्शन की बात करें तो 131 किलो हर्ट्ज जो कि our use करेगा, और वोल्टेज जो कि आपका 220 वोल्टेज कंप्लीट यूज करेगा। और जैसे कि इसके अंदर कैपेसिटी आपको 198 लीटर की दी गई है, तो आपको 174 लीटर जो कि फ्रूट्स वगैरह रखने के लिए स्पेस देखने को मिल जाता है, और 24 लीटर का आपको फ्रीजर का चैम्बर जो कि उसके अंदर कैपेसिटी देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छा स्पेस दिया गया है। तो डिजाइन और लुक की बात कर ले तो ये डिफरेंट डिफरेंट कलर में अवेलेबल है, जो कि ये मैंने पर्पल कलर में परचेस किया हुआ। सामने की ओर आपको फ्लावर का प्रिंटिंग देखने को मिलेगा, लेफ्ट साइड में की देखने को मिल जाएगा, की अनलॉक लॉक होने के लिए, और बीच में आपको Samsung की ब्रांडिंग और ऊपर आपको इन्वर्टर कंफर्टेबल करके जो कि एक ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। ऊपर से आपको टेन ईयर की वारंटी की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। डोर हैंडल की बात करें तो आपको मिडल में डोर हैंडल देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल बॉडी की क्वालिटी की बात करें, स्टील की बॉडी है तो रस्ट फ्री है, आयरन वगैरह जो कि रहता है तो इसमें रस्ट लगने लग जाता है, पर इसके अंदर आपको कोई भी रस्ट वगैरह नहीं लगेगा। और इस फ्रिज के नीचे आपको एक और कंटेनर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर ऑनियन हो गया, पटेटो हो गया, जो चीज़ें हम फ्रिज में नहीं रख सकते वो सारी चीज़ें आप इसके अंदर नीचे रख सकते हो, तो जिसके कारण आप ईजिली हमारे सारे वेजिटेबल, फ्रूट्स, लहसुन वगैरह सारे एक जगह हमारे आ जाएंगे। और इसके नीचे जो कि है ना कोई भी स्पेस भी देखने को नहीं मिलेगा नीचे के ट्रे में, तो जैसे कि Mouse वगैरह अंदर, अंदर चले जाना, चूहा वगैरह, तो ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा इस Refrigerator में, जो कि काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है। अब अंदर के साइड का डिजाइन की बात करें तो सबसे ऊपर आपको Refrigerator का चैम्बर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर कैपेसिटी अराउंड आपको 20 से 24 लीटर की देखने को मिल जाती है। इसके साइड में आपको एक नॉब दिया गया है, तो उस नॉब के थ्रू आप फ्रीजर की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। उसके बीच में एक बटन दिया गया, फॉर एग्जांपल इसके अंदर बहुत ज़्यादा बर्फ़ जम जाती है तो इस बटन पे प्रेस करोगे तो आपकी बर्फ़ पिघल जाएगी। और नीचे आपको एक और ट्रे देखने को मिल जाता है, तो जब भी बर्फ़ पिघलेगी तो सारी की सारी बर्फ़ वो नीचे वाले ट्रे में आ जाएगी। और जैसे कि आप वो ट्रे में है ना कुछ भी फ्रेश चीज़ भी रख सकते हो, सलाद वगैरह कट करके। और उसके नीचे आपको दो ट्रे देखने को मिल जाती है जिसके अंदर आप अपनी सब्जी फ्रूट्स वगैरह जो बचे हुए हैं वो सारे के सारे आप रख सकते हो। और एकदम नीचे आपको जो कि वेजिटेबल्स का देखने को मिल जाता है जिसके अंदर आपका ईजिली वन वीक का वेजिटेबल आ जाएगा। तो काफ़ी बड़ा बास्केट दिया गया है वेजिटेबल का। अब डोर साइड के बकेट की बात करें तो आपको दो लीटर के आराम से तीन बॉटलें आ जाएगी, दो बॉटल रैक दिए गए हैं और इसके ऊपर आपको एक एक लीटर की पाँच से चार बॉटलें ईजिली आ जाएगी। तो आराम से आपको दो बॉटल रैक के अंदर काफ़ी अच्छा क्वांटिटी में आप इसके अंदर पानी की बॉटल भर के रख सकते हो। और ऊपर आपको एग्स के भी देखने को मिल जाता है, टोटल ट्वेल्व एग आपके दो रैक में आ जाएगी। और इसके ऊपर आपको ब्रेड वगैरह या फिर अमूल वगैरह रखना है तो इसका एक अलग से स्पेस दिया गया, तो वहाँ आप वो सारी चीज़ें रख सकते हो। या फिर स्मॉल कैन हो गया, अचार हो गया, तो सारी चीज़ें आप वहाँ रख सकते हो। तो काफ़ी अच्छा स्पेस इस रेफ्रिजरेटर के अंदर दिया गया है। डिज़ाइन बहुत ही प्रीमियम बनाया गया है, आपके किचन में बहुत ही प्रीमियम और अच्छा लगेगा। लुक और बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो बहुत ही बेहतरीन और अच्छी है, कोई भी मुझे अभी तक इसके अंदर इशू वगैरह नहीं देखने को मिला है। अब नॉइस की बात करें तो कंप्रेसर के अंदर से इतनी नॉइस भी नहीं आती है, बहुत ही साइलेंट है। तो आपको ऐसा लगेगा कि नहीं कब ये पावर ऑन हो रहा है, ऑफ हो रहा है, ऑन हो रहा है, ऑफ हो रहा है। तो बहुत ही साइलेंट और बहुत ही अच्छा ये आपको रेफ्रिजरेटर देखने को मिल जाएगा। सो ऑलमोस्ट इस रेफ्रिजरेटर के बारे में सभी चीज़ डिटेल में बता दी है, कुछ भी चीज़ मैं भूल गया हूँ तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये मैंने अमेजोन से परचेज किया था फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन का। अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम रेफ्रिजरेटर को सिक्सटीन थाउजेंड सेवनटीन थाउजेंड का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। ये वीडियो आप 2022 या फिर 2023 में देख रहे हो तो सिक्स सिक्स मंथ में हमारे रेफ्रिजरेटर अपडेट होते रहते हैं। जो लेटेस्ट वाले रहेंगे इनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाते तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.